Hello student, welcome to our channel. Uh, my name is Abdullah Siddiqui, uh, Jamia MBA full time MBA IB entrepreneurship and family business. So regarding बहुत सारी आपकी क्वेरीज थी, तो फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम लोगों ने इसको अपलोड कर दिया है। आई थिंक मैंने इसमें 16 क्वेश्चन के मैंने आंसर किए हैं। On this video there are eight question only, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनके भी हम आंसर करेंगे। और uh, तो सबसे पहला जो इसमें क्वेश्चन है cut off. Cut off basically होता क्या है, किसी भी entrance exam में जब आप अपियर होते हैं तो जब रिजल्ट आता है तो जो जितने बच्चे क्वालिफाई करते हैं तो जो मिनिमम मार्क्स होता है this is called cut off. तो कट ऑफ बेसिकली कई फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, और नंबर ऑफ़ स्टूडेंट या एप्लीकेंट कितने थे, और पेपर का नेचर कैसा था, पेपर टफ था, ईजी था या मॉडरेट था। तो इसी वजह से हमने Jamia mba के पेपर को, प्रीवियस ईयर्स के question paper को हमने एनालाइज किया है, कम्प्लीटली एनालाइज किया है और डीप एनालाइज किया है। और तो मैंने ये पाया है कि जो जामिया का जो पेपर अभी तक जो आया है वो 2015 की अगर हम बात करते हैं, 2015 to 2019 that was the moderate question paper. और 2020 में जो पेपर आया था टफेस्ट पेपर आया था। बेसिकली टफ और जो हम डिसाइड करते हैं, ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स जो डिसाइड करते हैं वो मैथ सेक्शन से डिसाइड करते हैं। अगर मैथ का सेक्शन अगर टफ है तो कहते हैं पेपर टफ है, अगर मैथ इजी है तो वो कहते हैं इजी है। हालांकि पूरा ओवरऑल पेपर अगर आप एनालाइज करेंगे तब आपको पता चलता है कि पेपर टफ नहीं होता, बच्चा नर्वस हो जाता है। टू थाउजेंड ट्वेंटी में क्वांट सेक्शन के 65 क्वेश्चन थे, वो टफ थे नो डाउट, लेकिन उसमें उसी साल जो है 2020 में रीजनिंग के और जीके के क्वेश्चन, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन ईजी थे कंपेरेटिवली, और जो कट ऑफ भी जो गया था वो कम गया था। तो आपको पूरा पेपर देखना चाहिए। इन केस अगर कोई एक सेक्शन अगर आपको टफ लगता है तो दूसरे सेक्शन पे आपको मूव कर जाना चाहिए। और ईजी जो ईजी पेपर आया था वो 2020 में सबसे ईजीएस्ट पेपर भी जामिया के हिस्ट्री में आया है। अब जो हमारा टारगेट है इस साल का या नेक्स्ट ईयर का जो भी आपको देना है, तो उसमें अब हमें इन तीनों में से कोई भी हमें मिल सकता है, मॉडरेट मिल सकता है, टफ मिल सकता है, इजी मिल सकता है। तो मैं आपको एग्जैक्ट और एक्यूरेट मैं बताऊंगा कि कितनी मेरिट जाती है। और ये जो भी डेटा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये जो हम लोगों ने सिलेक्शन दिए हैं उसके बिहाफ पे मैं कर रहा हूँ, तो इसके ऊपर आप बिलीव कर सकते हैं। तो अगर मॉडरेट पेपर जब आया है, देखिए मुस्लिम वीमेन के के लिए यहाँ पे मैंने कॉलम नहीं बनाया है। मुस्लिम वीमेन का जो मुस्लिम का जो मार्क्स है उससे आपको फाइव मार्क्स और कम कर लेना है, बस यही आप समझ लीजिएगा। जैसे आ, मुस्लिम का जो कट ऑफ गया था, जैसे आ, अगर हम बात करते हैं जो मॉडरेट question paper जब जब भी आया है 65 टू 70, हालांकि इससे कम पे भी मुझे याद है एक स्टूडेंट का 57 मार्क्स था, उसका भी लिस्ट में नाम था, तो हम सेफ साइड लेकर के चल रहे हैं। 65 टू 70 जिन बच्चों ने स्कोर किया था तो उनका नाम लिस्ट में था। और मुस्लिम वीमेन की अगर हम बात करते हैं तो इससे फाइव मार्क्स आप और कम कर देते, that mean उनका 60 स्कोर था, जिन लोगों ने किया था तो उनका नाम लिस्ट में था। देखिए इन टर्म्स ऑफ परसेंट की अगर हम बात करते हैं तो ये बहुत कम होता है, thirty nine to forty two percent जो है मार्क्स ऑब्टेन करना वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप इजीली कर सकते हैं। और फॉर जनरल कैंडिडेट मैंने हमेशा बताया है कि जनरल में और मुस्लिम में फाइव मार्क्स का ही डिफरेंस होता है जनरल, तो सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव।
और in terms of percent we can say 41 to 44 percent जिन लोगों ने स्कोर किया था वो entrance एग्ज़ाम की जो लिस्ट आती है, रिजल्ट आता है, उसमें उनका नाम था। अराउंड मैंने पहले बताया भी है कि 512, 520, 522 स्टूडेंट्स हर साल entrance एग्ज़ाम जो वो क्लियर करते हैं। तो इस लिस्ट में इन सभी लोगों के नाम थे जिन लोगों ने इतना स्कोर, इतना मतलब I mean 65 to 70 मुस्लिम ने जो किया था उनका नाम था, और मुस्लिम जनरल की अगर बात करते हैं तो 70 टू 75 ये कट ऑफ था। और इंटरव्यू की बात करते हैं, अगर 15 अबव जो भी आप स्कोर करते हैं वो स्कोर आपके लिए बेटर होता है। पहले जैसे मैंने बताया जीडी जो कंटेन करता है 10 मार्क्स और पीआई कंटेन करता है 20 मार्क्स, टोटल मिला करके 30 मार्क्स होते हैं। तो 15 एंड अबव स्कोर आपका बेटर माना जाता है, क्योंकि हर साल मैं देखता हूँ कुछ ही बच्चे ऐसे होते हैं जिनका जैसे हाईएस्ट जो गया है हमारे यहाँ से 26 जाता है हर साल, इससे ज़्यादा नहीं मिलता। तो 15 अबव स्कोर जो होता है वो बेटर स्कोर होता है। वो जनरल कैंडिडेट के लिए भी हम कह सकते हैं और मुस्लिम के लिए भी कह सकते हैं बेटर स्कोर है। तो आपको एक आइडिया हो गया होगा कि अगर पेपर अगर हमारा मॉडरेट आता है तो कितना स्कोर हमें करना चाहिए, और आपको तो ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। और ये एक मिनिमम इसलिए मैं बता देता हूँ क्योंकि कुछ बच्चे पैनिक हो जाते हैं, सोचते हैं कि मैंने अगर सेवेंटी एट्टी क्वेश्चन किया है तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, तो फिर वो गेस करना शुरू कर देते हैं। गेस मेरे हिसाब से आपको नहीं करना चाहिए। अब अगर हम टफ पेपर की बात कर लेते हैं तो टफ पेपर जैसे लाइक 2020, 21, 22 में टफ पेपर आया था, टफेस्ट we can say. तो इसमें मुस्लिम का स्कोर जिनका 45 टू 50 था, तो उन्होंने इन उन स्टूडेंट ने entrance एग्ज़ाम जो है वो क्लियर कर लिया था। और मुस्लिम वीमेन की बात करते हैं तो 40 इनफैक्ट 40 से भी कम था, मुझे याद है किसी गर्ल्स का 39 था, उसका भी लिस्ट में नाम था। तो 45 टू 50 सेफ स्कोर माना जाएगा अगर आपने इतना स्कोर किया है तो। ये कट ऑफ ये मिनिमम है, मैक्सिमम नहीं। और एक चीज़ मैं आपको ये भी बता दूँ, मिनिमम और मैक्सिमम बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। और मैंने एक बार एक लिस्ट शो की थी किसी वीडियो में, जैसे टोटल आउट ऑफ 200 मैं आपको बता दूं, मुझे याद आ गया, आउट ऑफ 200 और जो हाईएस्ट जो गया था वो 105 गया था, और जो लोएस्ट गया था वो I think 86 गया था। तो 105 एक बच्चे का मैक्सिमम था, उसके बाद जो था नेक्स्ट 100 था, उसके बाद जो था 95 था, यानी कि 95 से लेकर 86 के बीच में सभी बच्चों के मार्क्स थे। तो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होते हैं जो कट ऑफ होता है और जो हाईएस्ट होता है। तो आप अगर अगर आपने मतलब आपका लिस्ट में नाम है, अगर आपने entrance एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है तो GD PI पे आपको अच्छी तरह से फोकस करना चाहिए। GD PI जैसे मैंने पहले बताया है कि 15 अबव स्कोर, चाहे जनरल कैंडिडेट हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे मुस्लिम वीमेन हो, 15 अबव अगर आप स्कोर करते हैं तो बेटर स्कोर आपका माना जाता है। और कुछ बच्चे होते हैं कि उन्होंने पहले से बहुत सारी प्रिपरेशन किया हुआ है, कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी बेटर है, नॉलेज भी काफ़ी अच्छी है, और पहले से पार्टिसिपेट किया है G D N P I वगैरह में और एक्सटेम्पोर वगैरह, ये सब सारी चीज़ों में पार्टिसिपेशन अगर है उनका और कॉन्फिडेंस लेवल बेटर है तो, और बॉडी लैंग्वेज उन्होंने काफ़ी काम किया हुआ है, तो वो अच्छा स्कोर कर लेते हैं नो डाउट। तो 15 अबव मैं कहूँगा बेटर स्कोर है आपका।
और 2023 में जामिया की हिस्ट्री में सबसे ईजीएस्ट पेपर आया था। और इसकी अगर हम बात करते हैं तो इसमें 65 टू 70, लेकिन जिन बच्चों ने 70 स्कोर किया था और सपोज कर लीजिए GD PI में 30 भी स्कोर किया था तो ये 103 के पास नहीं थे। तो 75 ने वेब जिन लोगों ने किया था और जीडी और पीआई में ज़्यादा बेटर स्कोर किया था उनका नाम लिस्ट में था, और जिन लोगों ने 65 टू 70 पे थे उनके नाम वेटिंग लिस्ट में थे। तो ये था इस, इसका। और क्योंकि पेपर इजी था इस वजह से मेरिट काफ़ी हाई गई थी। लेकिन इसमें जो जनरल में देखेंगे आप काफ़ी डिफरेंस था। 80 टू 90 के बीच में जिन स्टूडेंट ने स्कोर किया था उनका नाम लिस्ट में था। और G D N P I में तो मैंने कहा 50 एंड अबव जनरल कैंडिडेट हैं या मुस्लिम हैं, जो भी स्कोर करते हैं वो बेटर होता है। लेकिन आप जब फाइनल रिजल्ट आया था अगर आप चेक करेंगे एक बार तो यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, यहाँ सिर्फ टू मार्क्स का डिफरेंस था। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि जो मुस्लिम की जो मेरिट जो काफ़ी हाई गई है 103 टू 114, तो in terms of percent 51.5 to 57 था, और जो जनरल का था 52.5 टू 59.5। तो ये कट ऑफ आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। मैंने अपनी साइट से बिल्कुल ऑथेंटिक डेटा शेयर किया है आपके साथ। चलिए अब हम लोग सिलेबस समझ लेते हैं। जब आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए आप अपियर होते हैं तो आपको लेटेस्ट सिलेबस ज़रूर चेक कर लेना चाहिए। वेबसाइट पे अवेलेबल रहता है, इजीली आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। जामिया की ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर एक बार आप विजिट करें, आपको सिलेबस डिटेल मिल जाएगा। और ये है जामिया की ऑफिशियल वेबसाइट का सिलेबस है, आप इसे एक बार ज़रूर रीड कर लें। और मैंने एनालाइज़ किया है काफ़ी, हमारी टीम ने, हमने बहुत काफ़ी मेहनत किया है। और इसको मैं आपको बता दूं, जैसे मैथमेटिक्स में 2015 से और 2023 तक मैंने एनालाइज़ किया है। अब जब भी मेरे पास क्वेरीज आती है, वेदर जैसे ऑनलाइन या ऑफलाइन बच्चे आते हैं, तो पहला क्वेश्चन रहता है कि सर मेरी मैथ्स वीक्स है, क्या हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो आ, मैंने इसको दो टेबल में डिवाइड कर दिया है। टारगेट वन, दैट मीन्स अगर आप नॉन मैथमेटिक्स बैकग्राउंड स्टूडेंट्स हैं, नॉन मैथमेटिक्स का मतलब होता है कि अगर आपने सिर्फ क्लास टेन तक मैथमेटिक्स अगर आपने पढ़ी है। देखिए जामिया का जो सिलेबस, JMI MBA की अगर हम बात करते हैं, चाहे वो कैट की बात करते हैं या जी मैट की बात करते हैं, किसी भी एग्ज़ाम की बात करते हैं, तो इसमें जो स्टूडेंट्स जाते हैं वो साइंस ग्रेजुएट जाते हैं, कॉमर्स जाते हैं, आर्ट्स जाते हैं, बीटेक के बच्चे जाते हैं। तो सिलेबस इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि जो बच्चा मैथमेटिक्स बैकग्राउंड को उसको बहुत एक्स्ट्रा एडवांटेज ना मिले। आप अगर रिकॉल करके देखें परसेंटेज आपने कब पढ़ा था, क्लास एट में पढ़ा था, profit and loss, ratio and proportion, average, simple interest, compound interest, सब सभी चैप्टर्स को क्लास एट में आपने पढ़ा था। तो आप इसे कर सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं होता, कोई स्ट्रिक्ट टिप्स होती है। और नो डाउट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रोफेशनल टीचर अगर पढ़ाता है तो अपने वे पे पढ़ाता है, तो थोड़ा सा डिफरेंट तो होता है कि आप आसानी के साथ कर सकते हैं। जो चीज़ें आपको कभी नहीं समझ में आई थी वो डेफिनेटली समझ में आ जाती है, तो आप कर सकते हैं। तो टारगेट वन में बेसिकली आपको ट्वेल्व चैप्टर्स दिख रहे होंगे। ट्वेल्व नहीं है बेसिकली ये टेन है। अगर आप मिक्सचर एलिगेशन को रेशियो के साथ अगर आप कर लें और पार्टनरशिप को भी अगर आप रेशियो के साथ कर लें, और जैसे हम लोग असाइनमेंट प्रोवाइड करवा करते हैं, जैसे आपको पता होगा दो लेवल पे बेसिक और एडवांस, लेकिन जो सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट का एक ही असाइनमेंट प्रोवाइड किया है, लाइक uh, मतलब इंटरेस्ट के नाम से, जिसमें सिंपल इंटरेस्ट का सेक्शन है और कंपाउंड इंटरेस्ट का सेक्शन है। तो, तो इस हिसाब से नाइन टू टेन चैप्टर सिर्फ टारगेट वन। अगर आप इसी को कर लेते हैं तो I think आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। अगर आप देख पा रहे होंगे सिर्फ 2016 में सिक्स क्वेश्चन थे, लेकिन uh, 2016 में डीआई के अच्छे क्वेश्चन थे। तो अगर मैथ सेक्शन से कम क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसको कंपनसेट किया जाता है, डीआई में आपको ज़्यादा क्वेश्चन मिल जाते हैं। और डेटा इंटरप्रिटेशन भी बहुत ईजी होता है, अगर आपने परसेंटेज किया है तो आप आसानी के साथ कर सकते हैं। बाकी आप सब, आप, आप 2017 में 28 क्वेश्चन थे, 18 में 17 क्वेश्चन थे, इनफैक्ट 20 में जो टफेस्ट पेपर था 53 क्वेश्चन थे इन्हीं चैप्टरों से। तो ये आप आसानी के साथ अचीव कर सकते हैं इन चैप्टरों को। और अगर आप कम, अगर आपके पास मैथमेटिक्स नहीं भी है, टेंथ तक ही मैथमेटिक्स पढ़ी है, तो इन चैप्टरों को आप इजीली कर सकते हैं। टारगेट टू में भी कुछ चैप्टर ऐसे हैं कि जैसे लीनियर और क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसको हम इक्वेशन के नाम से जानते हैं। इस चैप्टर में भी आप ग्रिपिंग कर सकते हैं क्योंकि क्लास टेंथ में आपने पढ़ा था। इनइक्वलिटीज़ एलेवेंथ का है, इसे आप छोड़ सकते हैं। लॉगरिथम्स एलेवेंथ का है, ये भी आप इसे छोड़ सकते हैं, ठीक है। जिन जिनके पास मैथमेटिक्स नहीं थी मतलब ट्वेल्थ क्लास में, उनके लिए कह रहा हूँ। वैसे मैं किसी भी चैप्टर को छोड़ने के लिए आपसे नहीं कहता। जैसे like surface area and volume की बात करते हैं, आपको लगता है बहुत सारे फार्मूले हैं, मुझे लर्न करना पड़ेगा, तो लॉ मतलब इसे हम छोड़ दें, तो आपको छोड़ना नहीं चाहिए, आपको कम से कम इसके फार्मूले कर लेना चाहिए। मैंने देखा है जामिया की हिस्ट्री में surface area and volume area से अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं वो फुल्ली फार्मूले बेस्ड है। अगर आपने फार्मूला भी कर लिया है और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन कर लिए हैं तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं। तो आपको किसी भी चैप्टर को कम्प्लीटली जो है आपको बाय बाय नहीं कहना है, कम से कम उसके आप फार्मूले देख लें और जो प्रीवियस इसमें क्वेश्चन आए हैं वो ज़रूर देख लें। जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन आपके पास टेंथ में तक ही अगर मैथ्स थी, लेकिन फिर भी इस चैप्टर को आसानी के साथ आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और कुछ चैप्टर हैं नो डाउट, जैसे two D three D vectors function, ये आप छोड़ सकते हैं, इसका कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये है टारगेट टू। और अगर आपके पास मैथमेटिक्स है ऑलरेडी इलेवन ट्वेल्व में तो आपको सभी चैप्टर्स को अच्छी तरह से करना चाहिए। अब हम डेटा इंटरप्रिटेशन की बात कर लेते हैं डीआई का। डीआई में अगर आपने परसेंटेज अच्छे से किया, परसेंटेज एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये सिर्फ इटसेल्फ अपने मतलब एक चैप्टर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपने परसेंटेज कर लिया है तो profit and loss, simple interest, compound interest, work and time में भी इसका यूज़ आप कर सकते हैं। और डीआई तो पूरा होल सोल परसेंटेज और कैलकुलेशन के ऊपर ही बेस्ड होता है, तो आपको परसेंटेज चैप्टर को अच्छी तरह से करना चाहिए। इसी वजह से परसेंटेज को सोल ऑफ अरिथमेटिक भी कहा जाता है। तो डीआई के जो पार्ट होते हैं, bar graph, pie chart, line graph, tabulation, mix graph and Venn diagram. तो ये इतने टॉपिक आपको कवर करने होते हैं और ये आसान भी होता है, ज़्यादा टफ नहीं होता है। सिर्फ अगर आप देख पा रहे होंगे 2015 में और 2020 में ही कम क्वेश्चन थे, अदरवाइज जो इन जनरल जो आते हैं 34 क्वेश्चन आते हैं और डीआई से, तो एक ये मेजर रोल प्ले करता है और काफ़ी आसान भी होता है। तो डीआई को आपको छोड़ना नहीं चाहिए, डीआई को अच्छी तरह से करना चाहिए, ये एक ईजीएस्ट टॉपिक है।
डीएस डेटा सफिशिएंसी जो है, डेटा सफिशिएंसी के जो क्वेश्चन होते हैं ये बेसिकली एएमयू में ज़्यादा आते हैं, जामिया में कम आए हैं। अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे 2016 में सेवन क्वेश्चन थे और 19 में टेन थे, 2021 में सिक्स क्वेश्चन थे और 23 में 22 में कोई भी क्वेश्चन नहीं आए हैं। तो डीएस भी वैसे करना चाहिए। हम लोग असाइनमेंट में कुछ question four to five question add कर देते हैं डेटा सफिशिएंसी के, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं रीजनिंग की। तो रीजनिंग में आपको रीजनिंग के सभी टॉपिक को ऑलमोस्ट आपको करना चाहिए। क्रिटिकल रीजनिंग जो है टू थाउजेंड सेवनटीन में और एटीन में, 2018 में सिर्फ क्रिटिकल रीजनिंग से ही क्वेश्चन थे और किसी भी टॉपिक से कोई क्वेश्चन नहीं था। तो आपको क्रिटिकल रीजनिंग के अलावा ये सारे चैप्टर्स में जितने भी लिस्ट में आपको दिए गए हैं ये सभी चैप्टर को आपको करना चाहिए। In fact non verbal reasoning में भी कुछ जैसे पेपर कटिंग, फोल्डिंग के एक एक दो दो क्वेश्चन कर लें, टॉपिक को पूरी तरह से आपको छोड़ना नहीं चाहिए। तो अब हम बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश जो है काफ़ी एक मेजर रोल प्ले करता है। 25 टू इसमें मैक्सिमम 50 क्वेश्चन तक आ चुके हैं इंग्लिश में। प्रीवियस इसके पेपर को अगर हम एनालाइज करेंगे, देखेंगे, अगर आप खुद देखेंगे तो आपको मिलेगा। तो मेजर जो क्वेश्चन जो आते हैं वो आते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, आरसी से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Five to six seven reading comprehension ही आते हैं और इसके लिए आपको कैसे तैयारी करनी है मैं आपको आगे बताऊंगा। सेंटेंस अरेंजमेंट के क्वेश्चंस भी आते हैं, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ईडियम्स, फ्रेजेस और ग्रामर। ग्रामर तो मस्ट है, मैंडेटरी आपको पढ़ना चाहिए। ग्रामर पढ़ने से आप जंबल सेंटेंसेस वगैरह भी आप आसानी के साथ कर सकते हैं। तो ग्रामर एक मेजर रोल प्ले करता है, तो इस पर आपको अच्छी तरह से फोकस होना चाहिए। तो बात करते हैं हम करंट अफेयर्स की। तो करंट अफेयर्स आपको जैसे पता है कि हमारी टीम पूरी नेट से कलेक्ट करती है। नेट से कलेक्ट करने के बाद उसको फिल्टर किया जाता है और उसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दिया जाता है। फिर और उसी उसी क्वेश्चंस के हम लोग टेस्ट जो है वो बना देते हैं कि अगर आप एक बार टेस्ट कर लेते हैं तो आप अपने आप को एनालाइज कर लेते हैं कि हमने कितने क्वेश्चंस हमारे दिमाग में प्रिजर्व हैं, उसको टाइम टू टाइम आप रिवाइज़ करते रहा कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको शायद पता होगा 2022 में 35 क्वेश्चन आए थे और जो हम लोगों ने कराया था 34 क्वेश्चन एज सच आ गए थे। तो उसी से मिलते जुलते क्वेश्चन थे, एज सच I mean कि उसी से मिलते जुलते क्वेश्चन थे, लेकिन 2023 में कम क्वेश्चन आए थे। तो आपको करंट अफेयर्स को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। बहुत ईजी होता है, आप थर्टी फोर क्वेश्चन को हार्डली आप दस मिनट में कर सकते हैं, तो टाइम सेविंग भी है, तो आप इससे टाइम सेव भी कर सकते हैं। तो करंट अफेयर्स में भी आपको काम करना चाहिए। तो और बाकी अगर हम जीके की बात करते हैं, जीके के लिए बहुत जल्दी एक वीडियो लेकर के आएंगे। सर ने एनालाइज किया है किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आते हैं। बेसिकली अगर आपको देखेंगे ये जामिया के प्रिस्क्राइब सिलेबस से मैंने लिया है, current affairs, economics and business environment के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। फिर भी मैं आपसे कहूँगा कि एक बार आप जामिया के वेबसाइट पर विजिट करें, लेटेस्ट जो सिलेबस है आप उसे देखें और एनालाइज करें अच्छी तरह से। तो ओवरऑल कंक्लूज़न ये है कि मैथ्स के इन चैप्टरों को आप डिसाइड कर लें, अगर आप नॉन मैथमेटिक्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट हैं तो मेरा आंसर यही होगा फाइनली, डेफिनेटली आप मैथ्स कर सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं होता है। और मैथ्स के कुछ चैप्टर आप सिलेक्टेड हैं जो आप उन्हें डिसाइड कर लें, जैसे टारगेट वन में बहुत से इजी चैप्टर हैं जिन्हें आप कर सकते हैं। कुछ चैप्टर आप डिसाइड कर लें टारगेट टू से, यानी कि आपके मैथमेटिक्स अगर आपके पास नहीं टेंथ तक ही है तो कुछ चैप्टर आप डेफिनेटली कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया लीनियर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, आप डीआई पे अच्छी तरह से आप फोकस हो जाएँ, रीजनिंग को आप अच्छे से कर लें, जीके करंट अफेयर्स को अच्छे से करें और इंग्लिश पे को आप अच्छी तरह से करें तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं। अब हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, study for how many hour per day is enough. ये इसका एग्जैक्ट अप्रोप्रिएट आंसर देना क्वाइट डिफिकल्ट है। आप के पास जो भी टाइम है आप पूरा आप उसे यूटिलाइज़ करें अपने पढ़ने के लिए। आप दें अपने टाइम को, आपको बर्बाद नहीं करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जितना भी हो सकता है आप टाइम को मैनेज करें। फिर भी एक Time Table जो होता है वो आपको टाइम मैनेजमेंट करने के लिए आपको बाउंड करता है, तो आपको एक Time Table डेफिनेटली बना लेना चाहिए। लाइक जैसे मॉर्निंग का टाइम होता है, मॉर्निंग के टाइम में आप इंग्लिश और करंट अफेयर्स दोनों एक साथ पढ़ लें। देखिए ये डिपेंड करता है, आप इंग्लिश आपकी बहुत अच्छी ऑलरेडी पहले से है तो आप इंग्लिश का टाइम जो है वो आप वो मैथ्स पे दे दें, रीजनिंग पे दे दें, या अगर आपकी मैथ्स अच्छी है तो मैथ्स का टाइम को आप माइनस करके आप उसे इंग्लिश पे दे सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप, आपका लेवल क्या है। तो इंग्लिश सुबह आप जैसे न्यूज़पेपर आप डेफिनेटली रीड करें, डेली आपकी रीडिंग हैबिट हैबिट होनी ही चाहिए। जैसे मैंने आपको आगे बताया रीडिंग कॉम्प्रिहेंशंस आते हैं, तो आपकी जितनी रीडिंग एबिलिटी बेटर होगी उतने ही ज़्यादा आप अच्छे से आप आंसर कर सकते हैं। तो करंट अफेयर्स का जैसा मैंने बताया मेरा पीडीएफ भी आप ले सकते हैं और न्यूज़पेपर भी आप पढ़ें। तो दो बार जब किसी चीज़ को जब आप पढ़ते हैं तो आपके दिमाग में ज़्यादा चीज़ें बैठ जाती हैं। तो सुबह मॉर्निंग में eight A M eight A M से टेन ए एम तक आप पढ़ सकते हैं कि इन जनरल आप कोचिंग भी ज्वाइन करते हैं, कोचिंग जाते हैं, फिर कोचिंग का भी टाइम तीन घंटे दो घंटे हो जाता है। जैसे हम लोग तीन घंटे डेली कोचिंग प्रोवाइड करते हैं, डेफिनेटली कोचिंग के बाद फिर आप रेस्ट भी करेंगे और उसके बाद फिर खाना खाने के बाद आप जब फ्री हो जाते हैं तो इवनिंग में दो घंटे का टाइम आप रखिए रीजनिंग के लिए और जीके के लिए, जो सर ने पढ़ाया है या जो आप खुद सेल्फ तैयारी कर रहे हैं या आप किसी दूसरी सेंटर पे आप जाते हैं तो आप ये फाइव टू सेवन का टाइम रख लें जीके के लिए। आप इसे चेंज भी कर सकते हैं जो टाइम आपको सूट करता है। मैथमेटिक्स के लिए थोड़ा से रात में टाइम ज़्यादा बेटर होता है तो nine P M to twelve P M आप तीन घंटे का मैथमेटिक्स में टाइम आप रख सकते हैं। अगर आप मैथमेटिक्स में बेटर हैं तो आप इसे टू आवर कर सकते हैं, इंग्लिश को आप थ्री कर दें, फिर इसे आप इसे टू कर दें, इंटरचेंज आप कर सकते हैं। इतनी स्टडी आवर होना चाहिए। और आ, सोने से पहले आप मोबाइल ना देखें। आपको अगर गहरी नींद अगर आती है, डीप मतलब जिसे कहते हैं साउंड स्लीप, अगर आप सो जाते हैं तो आपका माइंड सुबह उठेंगे तो आप फ्रेश रहेगा। तो इतना तो आप सेवन आवर्स आपका डेली स्टडी आवर होना चाहिए।
एंड जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उन्हें अपने मार्क्स पे ध्यान देना चाहिए कि उनका परसेंटेज डाउन नहीं होना चाहिए। जितना भी टाइम वो मैनेज कर सकते हैं या जो उनके हॉलीडेज़ होते हैं उसमें वो एवरेज थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, लाइक सैटरडे संडे पे उनको ज़्यादा स्टडी करनी चाहिए।
ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि आपको क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पे ध्यान देना चाहिए आवर के साथ साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, should I make revision notes और क्लास नोट और स्मार्ट नोट्स, जो भी आप कहते हैं, तो डेफिनेटली आपको बनाना चाहिए। एक फंडा बुकलेट फॉर मैथ्स के लिए बनाना चाहिए क्योंकि बहुत ज़रूरी है। मैथ्स में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो फार्मूले होते हैं जो आपको नोट डाउन करना चाहिए, कुछ ट्रिक है या कुछ टिप्स है, तो आपको अपनी एक ओन नोट्स मैथ्स के लिए बनानी चाहिए। दूसरी फंडा बुकलेट टू बनानी चाहिए जो इंग्लिश और कैप के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये तो मैंडेटरी है, आप daily five words, three words, four words आप डेली नोट डाउन करें। न्यूज़पेपर जब आप पढ़ते हैं जो भी वर्ड्स मिलते हैं, लाइक आपको कोई भी वर्ड मिला उसका सिनोनिम्स एंटोनिम्स आप नोट डाउन करें। जब आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो ड्यूरिंग the study our आपको कोई ईडियम फ्रेजेस भी मिलता है तो उसे भी आप नोट डाउन करें। और funda booklet three important current affairs और करंट अफेयर्स या जीके के कोई टॉपिक मिलते हैं या कोई करंट अफेयर्स का ऐसा टॉपिक है जो आप GD PI में आपको आपको उम्मीद है कि इस इसके ऊपर जो है आपको जीडी में टॉपिक्स दिए जा सकते हैं, तो उसे भी आप नोट डाउन कर लें और तो ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। और नेक्स्ट है कि how many times I revise my syllabus. तो देखिए ये डिपेंड करता है आपके माइंड के ऊपर और टाइम के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कितना टाइम आपके पास है। अगर सफिशिएंट टाइम है तो आप थ्री टू फोर टाइम्स आप रिवाइज़ कर लेते हैं किसी चीज़ को, तो आपके दिमाग में रिकॉल करने के लिए फिर आपको जो है ना वो फिर टाइम नहीं लगता, आपके दिमाग में वो चीज़ें बैठ जाती है। क्योंकि एग्ज़ाम में प्रेशराइज बच्चा ज़्यादा होता है तो रिकॉलिंग एबिलिटी उसकी कम हो जाती है। लेकिन अगर आपने थ्री टू फोर टाइम्स अगर आपने रिवाइज़ किया है तो आप आसानी के साथ रिकॉल कर सकते हैं और कॉन्फिडेंट भी आप रहेंगे। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बर्निंग क्वेश्चन है, how can I prepare English. तो इसके लिए पहले आपको काम करना चाहिए ग्रामर पे। ग्रामर आपकी अच्छी हो जाती है तो मीनवाइल ग्रामर के साथ साथ आप इंग्लिश और करंट अफेयर्स को और वन आवर में दोनों को कंबाइन कर लें। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ते हैं आपको तो आपको करंट अफेयर्स भी मिल जाता है। ये डिपेंड करता है। सपोज़ कर लीजिए आपको लगता है मेरी इंग्लिश बहुत वीक है तो आप इसे टू आवर्स कर सकते हैं और थ्री आवर्स भी आप ले जा सकते हैं। और फिर मैथ्स अगर आपकी बेटर है तो मैथ्स का टाइम जो है कम करके आप इंग्लिश पे दे दें एंड वाइस वर्सा। तो इस तरह से आप डेली आपको इतना इंग्लिश पे आपको टाइम देना ही चाहिए। One hour for the reading newspaper, novel book या स्टोरी बुक, जो भी जिस पे आपको इंटरेस्ट है। न्यूज़पेपर आप डेफिनेटली डेली आप पढ़ें। The Hindu would be better. The Hindu newspaper अगर आप पढ़ते हैं या कोई भी न्यूज़पेपर जो अवेलेबल है इजीली मार्केट में जो, या आपके घर पे पहले से कोई अगर न्यूज़पेपर आ रहा है अवेलेबल है, तो आप उसको हार्ड कॉपी लें और पढ़ें डेली और वर्ड मीनिंग ज़रूर नोट डाउन करें। और वन आवर फॉर ग्रामर आपके लिए दे और ग्रामर पे, और रेन और मार्टिन बुक भी आप पढ़ सकते हैं या मार्केट में आप जाएं, कोई भी बुक जो आपको बेटर लगती है इंग्लिश की, किसी भी आप बुक डिपो पे जाते हैं बोलते हैं कि मुझे इंग्लिश की बुक दे दीजिए, तो चार पांच बुक वो डेफिनेटली आपको दिखाएगा। तो कोई मैंडेटरी नहीं कि आप इसी बुक को आप परचेज़ करें। तो जो आपको जिसमें लगता है कि आपको ग्रामर्स के रूल समझ में आ रहे हैं, एंटोनिम्स सिनोनिम्स इसके ऊपर एक्सरसाइजेज दी गई हैं, ईडियम है, फ्रेजेज हैं, होमोफोन्स है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, ये सारी चीज़ें, जंबल सेंटेंसेस, तो आप उस बुक को आप परचेज़ कर सकते हैं और आप पढ़ सकते हैं।
और एवरी डे आपको एक लिसनिंग हैबिट हैबिट भी आपको बेटर करनी है कि ये आपको फिर आपको जीडी में और पीआई में काफ़ी हेल्प करता है। इसके लिए बेटर तरीका ये होता है कि इंग्लिश न्यूज़ आप सुने ज़्यादा, N D T V twenty four into seven पे इंग्लिश में जो न्यूज़ आती है उसको आप सुने, और India Today, B B C, Al Jazeera, जो भी आप आपको लगता है बेटर, आप टी टाइम है जैसे फ्री बैठे हैं तो आप इस तरह की जो है न्यूज़ को आप सुन सकते हैं, ये आपके लिए काफ़ी बेटर होगा। और कई बार जब आप सुनते हैं तो वो वर्ड आपके दिमाग में बैठ जाता है और उसका प्रोनाउंसिएशन भी आपको सही से दिमाग में बैठता है। तो आप कोशिश करें कि इंग्लिश की न्यूज़ ज़रूर सुनें, इससे लिसनिंग एबिलिटी जो है आपकी बेटर होगी। जैसे आप देखिए न्यूज़पेपर किस तरह से पढ़ना है, मैंने आपसे कहा था कि मैं बताऊंगा आगे आपको। तो जैसे ये मैंने लिया है अल जज़ीरा से, war on Gaza, hundred days on regional catastrophe looms. अब इसमें ये वर्ड कैटास्ट्रॉफी जो है इसको प्रोनाउंसिएशन आपने टाइप किया गूगल पे, उसका उसको सुना क्या इसका सही एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो आप प्रोनाउंशिएट कीजिए। और <clears throat> इसके बाद फिर आप इसका जो है मीनिंग देखिए, जैसे a sudden disaster that the cause the great suffering, यानी ज़्यादा जब नुकसान होता है और द डैमेज, जैसे अभी आपने देखा होगा गाज़ा में हो रहा है, तो ये कैटास्ट्रॉफी वर्ड बहुत यूज़ हो रहा है, बहुत न्यूज़पेपर में आपको मिल जाएगा। अब इसका सिनोनिम्स हमने देखा, सिनोनिम्स क्या है, डिजास्टर है, क्लैमिटी, क्लैमिटी वर्ड कई बार पूछा भी गया है डायरेक्ट। तो रूइन का मतलब होता है पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो रहा है, मिसहैप, ठीक है। तो इस तरह से वर्ड आपको जो मिल गए, इसके प्रोनाउंसिएशन देखिए, इसके मीनिंग देखिए, तो आपको एक वर्ड के आपको चार तो आपको सिनोनिम्स मिल गए, पांच भी मिल सकते हैं, छः भी मिल सकते हैं, और एक एंटोनिम्स मिल गया। कैटास्ट्रॉफी का एंटोनिम्स जो है वो सॉल्वेशन है, a thing और a person that the rescue somebody या something from the danger disaster, यानी कि सॉल्वेशन जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा डिजास्टर का। तो ये हो गया। और इसके ऊपर एक सेंटेंस आप बना लें, सेंटेंस बनाने से क्या होता है ना, उसे कई बार प्रोनाउंशिएट करें तो वो वर्ड दिमाग में बैठ जाता है। It will be a catastrophe if I fail the exam again. जैसे सपोज कर लीजिए कि मैं पहले फेल हो चुका हूँ, अगर दोबारा अगर मैं फेल हूँगा तो ये मेरे लिए क्या होगा, कैटास्ट्रॉफी, यानी कि डिजास्टर हम कह सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको एक सेंटेंस भी मिल गया। और न्यूज़पेपर अगर आप पढ़ते हैं तो एक घंटे में I think आपको चार पाँच मीनिंग ज़रूर मिल जाएंगे। एक पूरा पैराग्राफ पढ़ें, उसके बाद जो वर्ड नहीं आते हैं आप उसे अंडरलाइन करें, उसका उसका डिक्शनरी में मीनिंग देखें, उसके बाद फिर उसे दोबारा से पढ़ेंगे तो वो पूरा पैराग्राफ समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से अगर आप तीन पेज, चार पेज, पाँच पेज डेली आप बढ़ाते रहें थोड़ा थोड़ा, आपको न्यूज़ ज़रूर पढ़नी चाहिए। इससे आपका करंट अफेयर्स भी इम्प्रूवमेंट आएगा और इंग्लिश के वोकैब भी आपकी स्ट्रांग होगी, रीडिंग स्किल भी आपकी बेटर होगी। अच्छा, करंट अफेयर्स कैसे होगा, जैसे देखिए मैंने ये लिया the wire से। अब इसमें क्या है, आ, ये मैंने अराउंड फाइव टेन डेज पहले मैंने लिया था इसको।
After the unsuccessful attempt to bring the US president Joe Biden, ठीक है, France is likely to be the chief guest of the India's 2024। अब देखिए ये हमें पता चल गया कि इंडिया ने पहले जो बाइडन को इनवाइट करने की कोशिश की थी, अब क्या रीज़न था जो बाइडन नहीं आ पाए, तो उनकी जगह पे फ्रांस के प्रेसिडेंट जो है मैक्रॉन को इनवाइट किया गया है। तो मैक्रॉन जो है वो वो क्या है, चीफ गेस्ट हैं। आपने देखा भी होगा कल अभी जो सेरेमनी हुई है ट्वेंटी सिक्स जैन की, तो उसमें आपको सारी चीज़ें पता चल जाती है। तो इससे क्या होता है, आपके करंट अफेयर्स भी इंप्रूवमेंट हो रहा है। ये ये आपको इंपॉर्टेंट लगा कि अक्सर मतलब कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है कि चीफ गेस्ट कौन था ट्वेंटी सिक्स जैन का, कुछ दिन के बाद आदमी भूल जाता है, तो आपने इसे नोट कर लिया कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है। तो इस तरह से इसमें और भी आगे आप पढ़ेंगे तो आपको और भी कई चीज़ें पता चलेगी, ठीक है। When the Macron arrive in the Delhi in the January, it will be the six time that the France will be the Republic Day chief guest. ये कितनी बार है, सिक्स टाइम्स का भी, और डेथ में अगर पूछा जाता है तो आपको ये भी पता चल गया, ठीक है। Guest the most the most for the any country, मतलब किसी भी कंट्री से सबसे ज़्यादा कौन है, फ्रांस है। तो इस तरह से अगर आप पढ़ते हैं तो आपकी सारी चीज़ें और भी इम्प्रूवमेंट आपको आता है और रीडिंग स्किल भी आपकी बेटर होती है। एक क्वेश्चन मैंने अपनी तरफ से अलग से ऐड किया है, should I prepare G D N P I along with my preparation और I start after clear my entrance exam. तो इसके आंसर यस या नो दोनों में दिया है। अगर आप सब आप अगर आप ये समझते हैं कि हमारा आपने कभी जीडी में पार्टिसिपेट नहीं किया या पर्सनल इंटरव्यू नहीं दिया है और या आपको कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम है, तो आपको शुरू से तैयारी करनी चाहिए उसके लिए। लेकिन अगर आप ऐसे कॉलेज में पढ़ते हैं जहाँ पे ये सब सारी चीज़ें इन जनरल होती रहती हैं, बराबर जीडी है, पर्सनल इंटरव्यू वगैरह है, या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे एक्सटेम्पोर हो गया या कोई इस तरह की जो पब्लिक गैदरिंग होती है वो वहाँ पे आपको बोलने का मौका मिलता है। अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल बेटर है, बॉडी लैंग्वेज ठीक है, तो आपको फिर एग्ज़ाम के रिजल्ट के बाद जब entrance एग्ज़ाम हो जाता है तो five days, six days, ten days, कभी कभी वन मंथ का टाइम मिलता है, तो इट्स मोर देन सफिशिएंट, आप कर सकते हैं। और एक चीज़ और है, should I speak in Hindi during the G D N P I, तो इसके आंसर डेफिनेटली नो है। कभी कभी कई बार सर मैम ने जो है इंटरप्ट भी किया है कि try to speak in English, तो आपको हिंदी में बात नहीं करना चाहिए। जैसे मैंने बताया है कि पीआई कंटेन करता है ट्वेंटी मार्क्स का और जीडी कंटेन करता है टेन मार्क्स का। तो पीआई तो आप आसानी के साथ तैयार कर ही सकते हैं, अभी आपके पास काफ़ी टाइम है। अपना पर्सनल इंटरव्यू खुद रिकॉर्ड करें और सुनें और अपने फ्रेंड सर्कल में सुनाएं। अगर आप कोचिंग में जा रहे हैं तो वहाँ पे आप इसको दें, अपने टीचर को दें कि देखिए मैंने रिकॉर्ड किया, इट इज़ बेटर है या नहीं। अगर आप किसी ग्रुप में ऐड हैं तो इस तरह से आप रिकॉर्ड करें और सुनें, कई बार अपना सेल्फ तैयार करें। अक्सर क्या होता है बच्चे यूट्यूब से देख करके किसी का कॉपी कर लेते हैं, तो आपको कॉपी नहीं करना चाहिए, अपने बारे में ब्रीफ आपको तैयार करना चाहिए। आई थिंक आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई क्वेरीज है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching us. Thank you.